हेलो गाइस, दोस्तों यूट्यूब की तरफ से कुछ अनाउंसमेंट किया गया जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाले अपडेट्स फीचर के बारे में जो कि यूट्यूब पे होंगे और आप सभी को जानना बहुत ज़रूरी है। इसका फिलहाल एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है लेकिन बहुत ही जल्दी से इंप्लीमेंट किया जाएगा। इस अपडेट्स को आप ध्यान से सुनिएगा, आपके बहुत काम का है। पहला जो अपडेट है, अब तक आप देखते हैं कि डिस्क्रिप्शन में कुछ नहीं, सिंपली क्लिक किया, डिस्क्रिप्शन है, लिंक विंक है, क्लिक करके खत्म किया और कुछ लिख दिया उस पर हैशटैग वगैरह। लेकिन अब जो डिस्क्रिप्शन आने वाला है कुछ समय में, तो अभी इंप्लीमेंट होगा सबसे पहले मोबाइल डिवाइसेस के लिए। अगर आप मोबाइल डिवाइसेस पे डिस्क्रिप्शन खोलेंगे वहाँ पे, तो डिस्क्रिप्शन का एक अलग से पैनल रहेगा, एक पैनल बिल्कुल ठीक है, जिस तरीके से कमेंट सेक्शन का पैनल होता है ना, वैसे ही एक डिस्क्रिप्शन का पैनल रहेगा और उसमें सबसे ऊपर जो होगा फर्स्ट सेक्शन में टेक्स्ट लिखा हुआ रहेगा जो आप लिखते हैं नॉर्मली अभी, या फिर लिंक्स डाल दीजिए, लेकिन वो प्रीव्यू ओनली रहेगा, ठीक है। हालांकि आप उसे क्लिक करेंगे तो वो आप एक्सपैंड हो जाएगा, पूरी तरह से पढ़ सकते हैं और फिर जाकर उस लिंक को क्लिक करेंगे। इसके अलावा उसमें और सेक्शंस डालेंगे, टेक्स्ट के नीचे पैनल में अलग अलग चैप्टर्स का प्रीव्यू दिखेगा जो वीडियो के अंदर है, जैसे एक मिनट कुछ सेकंड पे, दो मिनट कुछ सेकंड पे, तीन मिनट कुछ सेकंड पे क्या क्या चाहिए उसका प्रीव्यू छोटा छोटा दिखेगा वहां पे, इस तरीके से जैसा दिखाया जा रहा है। इसके अलावा अगर आप स्लाइड करेंगे वहां पे तो उस प्रीव्यू को आप स्लाइड भी कर सकते हैं। वहां पे आप चाहें तो अगर किसी प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग की है तो वहां पे उसका फोटो भी आपको दिखेगा या फिर आपको अटैच करने के लिए आएगा कि वहीं से लोग क्लिक करके उस पर चले जाएंगे। उसके अलावा फीचर गेम, कुछ गेम्स वगैरह खेले उसको भी आप वहाँ पे ही वो नोटिफाई हो जाएगा, वहीं पे दिखेगा उसका प्रीव्यू वगैरह। तो बहुत सारी कमाल की चीज़ें, I think अगर ये चीज़ें आती हैं तो जो लोग प्रोडक्ट रिव्यू अनबॉक्सिंग करते हैं उनके लिए तो एक सोने पे सुहागा जैसा हो जाएगा, क्योंकि डिस्क्रिप्शन में ही आपको प्रोडक्ट मिल जाएंगे वहाँ पे लिंक करने के लिए। और I think कि वहाँ पे सब एफिलिएट वगैरह का बढ़िया से कुछ इंप्रूवमेंट हो जाएगा। एक हाइब्रिड वर्जन ऑफ एफिलिएट आ रहा है अभी तो आपको डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके फिर लिंक पे क्लिक करना होता है। अब यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में सीधे प्रोडक्ट दिखेंगे, वहीं पे क्लिक कीजिएगा, वहीं पे एम्बेड हो जाएगा। I hope ऐसा ही होगा और जैसा कि एक्सपेक्ट किया जा रहा है, और ये एक बढ़िया चीज़ होगा। तो इससे लोगों की अर्निंग, जो एफिलिएट मार्केटिंग करते हैं उनकी अर्निंग भी काफ़ी अच्छी होने वाली है। ओके, और दूसरा जो अपडेट है वो लाइक और डिसलाइक के बारे में है। अभी तक आप देखते हैं कि नॉर्मल यूज़र जो होते हैं किसी भी क्रिएटर के वीडियोस को लाइक डिसलाइक करते हैं और फ्यूचर में भी अपडेट आने के बाद भी लाइक और डिसलाइक करेंगे। हालांकि थोड़ा सा डिज़ाइन में चेंजेस होगा लाइक डिसलाइक का। डिज़ाइन में क्या चेंजेस होगा कि जो लाइक का बटन है उस पर जो लोग लाइक करेंगे तो वहाँ लाइक काउंट होते हुए दिखाई देगा कि कितने सारे लाइक्स उस वीडियो पे हैं, वो काउंट टोटल दिखाई देगा। लेकिन डिसलाइक भी कर सकते हैं, वहाँ पे डिसलाइक करेंगे लेकिन डिसलाइक का काउंट जो है वो नहीं दिखाया जाएगा।
वो एडमिट होगा, वो वोट करेंगे डिसलाइक तो वो काउंट होगा, बट वहाँ दिखेगा नहीं व्यूअर को कि दूसरे व्यूअर से कितने डिसलाइक्स हैं। हालाँकि ये चीज़ें जो क्रिएटर है, जिसका वीडियो है, वो बैकएंड में जब आपने यूट्यूब स्टूडियो चैनल पे देखेगा उस वीडियो में तो कितने डिसलाइक्स हैं उस वीडियो पे, उसे सब कुछ दिखेगा लाइक डिसलाइक्स है। लेकिन पब्लिकली डिसलाइक विजिबल नहीं होगा, मतलब काउंटेबल नहीं होगा कितना काउंट है। हाँ, लेकिन आप डिसलाइक कर सकते हैं, लेकिन ये नहीं पता लगा सकते कि इस वीडियो पे कितना डिसलाइक है। लाइक वैसे ही रहेगा जैसे है, इस पर काउंट दिखाएगा, लाइक भी कीजिए। ये इसलिए किया जा रहा है, कह रहा है कि यूट्यूब की हम क्रिएटर्स को इनकरेज करने के लिए, बहुत से लोग डीमोटिवेट हो जाते हैं, डिसलाइक आ जाते हैं, तो इसलिए ऐसा नहीं हो कि लोग डीमोटिवेट हो डिसलाइक होने पे। तो हालाँकि वो जाने फीडबैक के तौर पे कि ये वीडियो हमें अच्छा नहीं है, लेकिन दूसरे लोग सीधे डिसलाइक ज़्यादा देख के ये ना समझ लें कि ये वीडियो ख़राब है। बहुत सारे आजकल स्पैमर्स भी है, डिसलाइक करते हैं वीडियो स्टार्ट होते ही, कुछ बोर्ड्स लगा जाते हैं डिसलाइक्स के लिए। इस वजह से इन सभी चीज़ों को ओमिट करने के लिए, हटाने के लिए चीज़ें की जा रही है और बढ़िया अपडेट है और जल्द ही आपको देखने को मिलेगा। तो फिलहाल यही अपडेट थे और हम आशा करते हैं कि आपको अच्छा लगा होगा अपडेट। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching guys, bye bye.